नमस्कार मित्रों, अमेरिका पार्ट टू में आज हम लोग पढ़ेंगे झील के बारे में। हमने पार्ट वन में बताया था अमेरिका का अक्षांशीय विस्तार, देशांतरीय विस्तार, अमेरिका का क्षेत्रफल और इसके अलावा अमेरिका की आबादी। और हमने ये भी बताया था कि अमेरिका के किस ओर कौन सा महासागर स्थित है। आज हम लोग चर्चा करेंगे अमेरिका के झील पर। काफ़ी इम्पोर्टेंट है, झील से हमेशा आपका प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आपने नाम सुना होगा दुनिया का सबसे बड़ा मीठे पानी का झील सुपीरियर झील, तो वो भी मालिक आपका उत्तरी अमेरिका में ही है। तो हम लोग चलिए आज झील पे बात करेंगे। तो हमें ये पूरा का पूरा उत्तरी अमेरिका का आपको नक्शा दिख रहा होगा। यहाँ पे हम लोग आज झील की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो महत्वपूर्ण झील है आपका, देखिए ग्रेट बियर झील। आप समझ लीजिए, अगर आपको अमेरिका में यहाँ पर आप बीच से एक डिवाइडर के रूप में अगर बांट दें तो आपको बता दें मित्रों कि इसके ये पार्ट जो भी दिख रहा है ये आपका कनाडा है। क्या है? कनाडा। तो यहाँ पे आप जो भी देख रहे होगे ग्रेट बियर झील, ग्रेट स्लेव झील, अथवास्का झील, रेंडियर झील या विनिपेग झील। ग्रेट बियर झील, ग्रेट स्लेव झील, अथवास्का झील, रेंडियर झील और विनिपेग झील, ये सारे झील जो है आपका उत्तरी अमेरिका के उत्तर में स्थित है, है ना। देख रहे होंगे जहाँ तहाँ आपको इस तरह से झील के रूप में आपको देखेगा। तो यहाँ पर जो उत्तर में आप देख रहे होंगे ये सारे झील आपका है, स्थित है। इसके अलावा ग्रेट साल्ट की बात करें, वीवीआई हमेशा पूछता है कि ग्रेट साल्ट झील कहाँ पे है। इसके बाद लेक मीड और ओजार्क और फोटेपेक झील, ये झील जो है आपका यूएसए में स्थित है। ये कहाँ है आपका? यूएसए में, है ना। और ये कहाँ है आपका? कनाडा में। तो आप देख रहे होंगे इसमें से ये दो झील आप ज़्यादा याद रखिएगा, ग्रेट बियर झील जो हमेशा पूछता है और एक ग्रेट स्लेव झील, है ना। ये दोनों जो है हमेशा एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं या पूछते रहते हैं, तो इसको आप देख लीजिएगा। इसके बाद एक और सबसे जो महत्वपूर्ण झील है जिसकी हम लोग चर्चा कर रहे हैं मेनली, वो है आपका, एक ट्रिक से आप याद कर सकते हैं, होम्स।
होम्स झील, यहाँ पे देखिए ये झील जो है पूरे विश्व में विख्यात है। एक आपका आंतरिक जल मार्ग के लिए और दूसरा जो है <clears throat> मीठे पानी के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो पांच झील देख रहे होंगे आप यहाँ पे, वो पांच झील आपका यही होम्स है। आपका एस से याद रखिएगा टर्म, इसको आप बेसिक रूप से समझिए। होम्स, होम्स तो आपको याद रहेगा, तो समझिएगा जो होम्स है वो जो है आपका उत्तरी अमेरिका में है, जिसमें आपका कनाडा और यूएसए दोनों आता है। यानी ये झील जो है आपका, इसका कुछ पार्ट कनाडा में चला जाता है, कुछ जो है यूएसए यानी अमेरिका में चला जाता है। ठीक है, आप यहाँ पे कंफ्यूजन मत होइएगा मित्रों कि यूएसए और उत्तरी अमेरिका एक ही है। उत्तरी अमेरिका एक महादेश है और इस महादेश के अंदर में यूएसए या अमेरिका जो है एक देश है। तो दिमाग में हमेशा ये बात रखिएगा। तो यहाँ पे जो आपका होम्स जो है पांच झील, एस से आप याद रखिएगा हुरन, ओ से ओंटेरियो, ओंटेरियो, एम से याद रखिएगा मिशिगन, मिशिगन, ई से याद रखिएगा ईरी, और एस से याद रखिएगा सुपीरियर। ये पांच जो आपका झील है बहुत ही महत्वपूर्ण है, हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं कि विश्व का सबसे मीठे पानी का बड़ा झील कौन है, तब वो है आपका सुपीरियर झील। नहीं, हालांकि ये पांचों जो आपका झील है वो मीठे पानी का ही है, लेकिन आपको जब प्रश्न पूछा जाए कि आपका सबसे ज़्यादा मीठे पानी का झील कौन है, तो वो हो जाएगा आपका सुपीरियर। तो आप झील के बारे में आसानी से समझ गए होंगे मित्रों यहाँ पे कि उत्तरी अमेरिका में कौन-कौन सा झील है और उसका क्या महत्व है। ये पांचों झील जो है आपको बता देते हैं कि आंतरिक जल मार्ग के लिए बहुत ही ज़्यादा विकसित है। आप इस झील में अगर उतर जाइएगा तो लगेगा कि यहाँ पे जो पानी का जहाज़ है बड़े स्तर पे चलाए जाते हैं, यानी औद्योगिक दृष्टि से ये झील का बहुत बड़ा महत्व है। और चूँकि आपका जल यातायात है और आप जानते हैं कि दुनिया में जो है सबसे सस्ता और सुगम जो जल मार्ग, जो व्यवस्था है यातायात का, वो आपका जल मार्ग है। तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि कौन-कौन सा झील है। तो फिर से हम लोग एक बार रिमाइंड कर लें। झील की बात करें तो ग्रेट बियर झील, ग्रेट स्लेव झील, ग्रेट है ना अथाबास्का झील, रेंडियर झील और विनिपेग झील, ये सारे झील जो है आपका उत्तरी अमेरिका में है।
Great Salt Lake Mead, Ozark, Poopenaut झील, ये भी आपका उत्तरी अमेरिका में है। अगर देश की बात बोले तो ये लगभग आपका कनाडा में जनरली चला जाता है ये सारे झील, और ये जो है यूएसए। यहाँ पे हमने बताया होम्स के तहत आपका कई झील आता है, और ये होम्स जो है जिसमें आपका हुरन, ओंटेरियो, मिशिगन है ना, और इसके बाद ईरी, और इसके बाद सुपीरियर झील। क्लियर है? तो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा कि अमेरिका में कौन-कौन सा झील है और इसका क्या महत्व है। इसके बारे में फिर हम और विस्तार से बताएंगे, तो आप अभी के लिए इतना ही रखेंगे। ओके।